आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बिना अंडे के omelet की recipe. कोई भी बता नहीं पाएगा कि हमने इसमें अंडे नहीं डाला है। टेस्ट में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं आएगा। एक बार आप मेरे इस तरीके से इस omelet की recipe को ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए बिना देरी करते हुए हम इस सुपर टेस्टी omelet की recipe को शुरू करते हैं। बिना अंडे का omelet बनाने के लिए यहाँ पे मैंने बाउल में 1 cup besan, one by third cup maida, 1 tablespoon baking powder, taste के अकॉर्डिंग नमक, सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे। और ये आप देख सकते हैं हमने सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका बैटर तैयार करेंगे। इसे ना आप इस तरीके से पहले मिक्स कर लें, बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। और ये आप देख सकते हैं हमने इसका बैटर तैयार कर लिया है। ये देखिए, अब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज में बारीक कटी हुई प्याज, 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई, थोड़ा सा यहाँ पे हमने बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें ऐड किया है। सारी चीज़ों को ना अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे। ये देखिए, हमें इतना ही इसका बैटर पतला चाहिए, इससे ज़्यादा गाढ़ा हमें नहीं चाहिए। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं बैटर हमारा बन के बिल्कुल रेडी है। चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे यहाँ पे हमने एक पैन रखा है, 1 टेबल स्पून तेल इसमें डाल दिया है। अब हम तेल को ना एक बार इस तरीके से फैला लेंगे। अब omelet का जो हमने बैटर बना करके रखा हुआ है ना, इसके ऊपर एक करची हम डाल देंगे। हमें इसका बैटर ना थोड़ा पतला ही बना करके तैयार करना है। ये देखिए, इसे जो आप सेके ना बिल्कुल लो फ्लेम पे ही आप इसे सेक लें। अब हम इसे पलट लेंगे और ये आप देख सकते हैं omelet बन के बिल्कुल तैयार है। ये देखिए, इसी तरीके से हम सारे omelet बना करके तैयार कर लेंगे। कोई भी बता नहीं पाएगा कि हमने इसे बिना अंडे का बना करके तैयार किया है। अब मैं आपको तोड़ करके भी दिखा देती हूँ ये कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है। एक बार आप मेरे इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसे आप ज़रूर क्लिक करें। ज़्यादा से ज़्यादा आप इस recipe को शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द आपसे मैं मिलती हूँ नई recipe के साथ। Thank you.